ओम नमाश्चिवाए तक लगी रहेगी तत परश्चात चतुर्थी तिथी प्रारम हो जाएगी चंदरमा आज भी पूर्भा साढ़ा नक्षत्र में सुबह दस बज कर 35 मिनट तक चलते रहेंगे तत परश्चात उत्तरा साढ़ा नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे जिसके नक्षत्र स्वामी सूरी देव हैं आज के जन में जातक सुन्दर, मजबूत शरीर वाले, अधिक मित्रों वाले, लोकप्रिय, धनी और एस्वरे साली होते हैं ऐसे जातक धार्मी कृत्यों में भाग लेने वाले और सरकारी छेत्रों से लाभ पाने वाले होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा, सूरी और ब्रिहस्पती की इस्तिती अनकूल रही तो पून सफल होंगे चन्दरमा आज ही साम 5 बचकर 18 मिनट तक धनू राशी में ही चलते रहेंगे तद बस्चात मकर राशी में प्रवेश कर जाएंगे अता पूरे दिन चन्दरमा की यूती शाम 5 बचकर 18 मिनट तक शनी के साथ ही बनी रहेगी मगर नक्षत सूरी का होगा जिससे रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी सरगारी कामों में मदद मिलेगी और विभागी सहयोग जारी रहेगा मगर सनी चन्द्रमा की यूती के कारण कारे छम्ता बढ़ी रहेगी हर काम करने के प्रती अपने मेहनत पर विश्वास रहेगा मगर मन में नकारात्मक्त बिचारों का उतार चड़ाव और सोभाव में उगरता परिलक्षित होगी पिता और पुत्र के विचारों में मानसिक भिन्यता संभावित है परिस्तितियों को ध्यान में रखते हुए धहरे और सहियम आवश्यक होगा बड़े बुजुर्गों की सलाह लावलायक से धोगी और सार्थक अन्गूलता बनी रहेगी मेश राशिके जात्कों के लिए आज का समय सक्रियता में कमी और मानसिक दबावाला बना रहेगा हलाकि परिश्रम का केंदर बिंदु अपनी योजनाओं को सफलता पूर्वक आगे बढ़ाना और बिक्सित करना रहेगा साजेदारी की लावदायक वेरना और आथिक अन्गूलता बनी रहेगी संबंधित मामलों में यात्रा भी संभावित है मगर बाद बाद में उत्येजना का माहौल और वाद विवाद से प्रगती में बादा भी संभावित है सरकारी कामकाज पूरे होंगे और विभागी सहीयोग से लाव मिलेगा अध्यान अध्यापन में अनकूलता बनी रहेगी पारिबारिक सुख सोहाद में बृद्धी होगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का समय अनकूल रहेगा ब्रिश राज के जातकों के लिए आज का दिन उतार चड़ाव वाला रहेगा बृद्धी छमता में बृद्धी होगी और कारेच्छेत की अधिक्तम योजनाएं पूरी होंगी नई कारी योजनाओं में लाव मिलेगा और सरकारी कामकाज पूरे होंगे साजेदारी सफल रहेगी ससुराल से ही सहयोग वा आर्थिक लाव मिल सकता है मगर कुछ कामों में आत्मिश्वास में कमी और पहल करने की छमता प्रभावित हो सकती है चंद्रमा सूरे के नक्षत्र में चल रहे हैं बिरोधियों से सावधानिय पेक्षित है धैर्य और साइयम से काम लेते हुए माहौल को अनिपूल और शांतिपूर्ण बनाए रखें सिक्षा प्रद्योगिता में सफलता मिलेगी धार्मिक भावना बलवती होगी स्वास संबन्धी सावधानिया रखनी चाहिए और वहां सावधानि से चलाएं मिथुन राशिक जात्कों का जुकाओ, कारेच्षेत्र और ब्यावसाई कुद्देश्यों की पूर्ती और आथिक लाव के प्रति केंदित रहेगा साथ ही संबावित यात्राएं भी हो सकती हैं मगर अनावर्शक, चिंता, बेचैनी, भ्रमात्मक इस्थिति और मानसिक दबाव भी संबाव है हलाकि सकारात्मक, उर्या, आस्तर और आत्मिश्वास में उल्तार चढ़ाओ हो सकता है जो कि ब्यावसाईक अनकूलता और आर्थिक लाव को प्रभावित करेगा किसी काम को करने के लिए प्रयास की पुनरा व्रित्ती संबावित है मगर विभागी सहियो कायम रहेगा और सरकारी काम काच पूरे होंगे सक्षा प्रत्योगता के लिए समय अनकूल है साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा वह हम सावधानी से चलाएं साथिस्वास संबंधी जटिल्टाओं पर वी से स्धियान रखें करकर आशिके जात्कों के लिए आर्थिक पक्ष सामान रहेगा और लाव की स्थिति कारे छमता के आधार पर बनी रहेगी पहले के चले आरहें मानसिक दबाव, चिंता और नकारात्मक विचारों में कमी आएगी अपने आपको शारीरिक और मानसिक रूप से उर्जाबान महसूस करेंगे मगर भैर्य और संयम आज ही रखना पड़ेगा साजेदार्य और कारे छमता के विष्टार और साथी साथ सकारात्मक पेरणा और उचित दिशा निर्वेस की संभावना बनी रहेगी अपनी योजनाओं को मूर्थ रूप देने के लिए समय अनकूल है प्रतिनी रिख्त करने की छमता और अतिरिक कारियभार बना रहेगा मगर आपसी संभन्धों में मजूर्ता कायम रखें और वाहन सावधानी से चलाएं सिंग हराशी के जात्मों के कामों में सफलता हासील होगी पहले की चली आ रही बाधाये खत्म होंगी सार्था कोहल जारी रहेगा हाला कि सारीरिक रूप से अपने आपको स्वस्त महसूस करेंगे नई कारियोजनाओं को विक्सित करने और रुके हुए कामों में कोसंकप संपन्द करने की कोशिस में पहल जारी रखें सासन सब्ताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा आठिक वक्ष मजबूत रहेगा नीजी निवेश के लिए समयनकूल है मगर संतान संबंधी चिंता लगी रहेगी अध्यन अध्यापन में प्रतियोगी भावना बिक्सित होगी सफलता संब्भावित है प्रयास जारी रखें और वाहन चलाने में सावधानी बनाए रखें कन्याराज के जात्मों को कारेचित से संबंधित मामलों में साथा क्वाल जारी रहेगा आठिक लाव के नया उसर मिलेंगे मगर पारिवारिक सुख चैन में कमी महसूस होगी रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी और स्वास संबंधी मामलों में सुधार महसूस करेंगे हाला कि मानसिक दबाव और आत्मिश्वास में उतार चढ़ाव और असंतुष्टी संभावित है मगर आर्थिक लाग के नया उसर मिलते जाएंगे अधिकतर कारे पूरे होंगे और साज्यदारी के प्रस्ताव लावदायक रहेंगे घर ग्रिहस्ती में निवेश की संभावना भी बनती है अध्यान अध्यापन में उतार चढ़ाव बना रहेगा शिक्षा प्रतियोगिता में मेहनत करनी पड़ेगी प्रियास जारी रखें और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा तूला राशी के जात्कों को सकारात्मक प्रेणा और उचित दिशा निर्गेस मिलता रहेगा अगर अनावसे घवराहट बेचैनी निर्णे लेने की छमता में उतार चढ़ाओ की संभावित है हलाकि सकारात्मक पहल और व्यावसाईक उत्थान के लिए मानसिक्ता बनी रहेगी चंद्रमा आज सूरी के नक्षत में चल रहे हैं जिसका मिला जुला असर लावदायक परिश्थितियों को अनकूल करेगा और कारेच छेत्र की अनावसे के रुकावटें खत्मोंगी नीजी नीवेश के लिए समय अनकूल रहेगा बिद्याथियों को अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा अनावसेक वादविबाद और वेगुनियाद आरोप की संभावना बनती है सावधानी अपेप्षित है बिश्चिक राशी वाले जातकों के कारेच्षेतर के लिए जोश और उत्साह बना रहेगा धन संबंधी मामलों में मीत व्याई, मानसिक्ता के साथ आठिक लाव और अपने कारेच्षेतर में उठरही बाधाओं को हल करने की प्रवरित्ति बनी गएगी वाड़ी पर नियंतरन रखें, हलाकि संकाओं का दोर और कारेच्षेतर की सकारात्मक पहल में मजबूती आएगी साथ ही संतान के दाइत की पूर्ती में सहयोग मिलेगा फिर भी धहरे और सक्रियता बनाए रखें, खर्चों को नियंतित करने की आवसकता है शिक्षा प्रत योगता में सफलता मिलेगी और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा घानूराश्ची वाले जात्मों को और धन संबंधी मामलों में उतार चड़ाओ और आर्फिक लाव के इस्तिती मन मुताविक बनी रहेगी मगरवाणी की तेजसिता और मानसिक सोच प्रभावित रहेगी महत्पूर निरने ततकाल और जल्दवाजी में नहीं लेना चाहिए रचनात्मक प्रयासों में मन लगेगा और नए प्रस्तावों में अस्थाई विकास होगा साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा और सरकारी काम काज पूरे होंगे विद्याथियों के लिए समय अनकूल है परिवार जनों का सहीयोग और उनकी प्रिणा लावगदाय अगसित होगी ग्रिहोपयोगी बस्तूं में बिद्धी होगी स्वास संबंधि सावधानिया रखनी चाहिए साथ ही वहां सावधानि से चलाएं मकर राज के जादक अति उत्साहित महसूस करेंगे और स्वयम के स्वास और फिटनेस के प्रति जागरुकता पैदा होगी मानसिक दबाव संभव है नीजी समस्याव और संबंधित मामलों में उद्धेश्यों की पूर्ती के प्रति आज का समय केंजित रहेगा सरकारी कामकाज में सहयोग मिलेगा रचनात्मक कारियों के लिए प्रेरणाम मिलती रहेगी और अंतरमन का सहयोग जारी रहेगा खर्च की इस्थिती नियंतित होगी, अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी, मगर साजेदारी के कामों में सावधानी अपेक्षित हैं और वैवायक मामलों के लिए आज का दिन अनिकोल रहेगा, साथ ही वहां हम सावधानी से चलाएं कुम्ब रासिवाले जात्मों के लिए अपनी सुख सुविधाम और ग्रियोप योगी वस्तों में निवेस की स्थिती बनी रहेगी, साथ ही यादमिश्वास में उतार चड़ाव और कारेच शेत्र के संसाधनों पर ब्याय संभावित है, लाहदाई योजनाओं को विक्सित क करने का समय अनकूल है, सासन सताव और अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा और यातरा की संभावना बनती है, बीरोधियों से सावधान जहें, वाद वीवाद से संभन्दित मामलों में सावधानी अपेक्चित है, अध्यान अभ्यापन के लिए प्रयास जारी रखें, सं वादान संभन्दी सुखत समाचार मिल सकता है, मगर स्वास्त पर ध्यान देना चाहिए, और वाहन सावधानी से चलाएं, मीन राशी वाले जात्कों को कारे चेत्र में मेहनत करनी पड़ेगी, व्यावसाई की विकास से प्रती सब कुछ रुका हुगा सा महसूस होगा, मगर आई संभन्दी मामलों में नए विकल्प की मामसिक्ता सुद्रेड होगी, मित्रों से सहयोग और उसे होने वाले लाव के प्रती आज का दिन सहयोग करेगा, मगर स्वास पर विशेश ध्यान देने की आवसकता है, साथ ही आत्मिश्वास में उतार चड़ाओ भी संभव है, फिर भी पहले की कारियोजनाएं चलती रहेंगी, सरगारी कामकाश पूरे होंगे, आर्थिक पक्ष में सहयोग मिलेगा, सिक्षा प्रती योगता में सफलता मिलेगी और संतान संबंदी चिंताओं में कमी आएगी, विपरित परिस्तितियों में धैरे बनाए रखें और सार्थक पहल जारी रखें, आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, ओम नमाशिवाए